हेलो गाइज वेलकम टू माई चैनल आइम शेशांक तिवारी एंड डिस इस बाइन अधर वीडियो सो गाइज आज की वीडियो का टॉपिक है जैसा कि आप सब को पता है हम लोग अपने स्मार्टफोन में कोई इमेज क्याप्चिर करनी रहती है तो हम लोग किसी भी दो कीस के कॉंबिनेशन से बहुत ही असानी से स्क्रिंशॉट लेते हैं बर दोस्तों क्या आपको पता है कि अगर आप चाहो तो दो तीन पेज का स्क्र स्क्रिंशॉट में ले सकते हो मतलब कि आप जितना चाहो उतना लंबा ले सकते हो अपने स्मार्टफोन में तो दोस्तों कैसी उस करते हैं वह मैं आपको ताऊंगा इस वीडियो में जैसा कि कभी-कभी आपको पता है कि जैसे हम लोग कोई वेबसाइट पर कोई चीज पढ करनी है एक ही इमेज में तो वह आप कर सकते हो बहुत ही असानी से दोस्तों सैंसेंग के स्मार्टफोन में एक सॉफ्वेर अपडेट हुआ है जिसके बाद हम लोग को एक ये फीचर मिलता है स्क्रिंशॉट का जिसके हम लोग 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 ले पाएंगे तो दोस्तों आप कि कैसे कर सकते हो वह मैं आपको उताओंगा इस वीडियो में फुल टुटोरियल अपने स्मार्टफोन में वीडियो बहुत ज़्यादा है यूसफुल है प्लीज वीडियो को एंड तक देखना इन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर भी तिक आप मेरा चैनल सब्सक्राइब माई चैनल और अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन पर तो अब मैं आपको उताओंगा कि आप अपने स्मार्टफोन में लॉंग स्क्रीन शॉट कैसे कैप्चर कर सकते हो तो दोस्तों ये अपडेट है समसंग के स्मार्टफोन में जिसके हैं आप लॉंग स्क्र स्क्रिंट पैप्चर कर सकते हूं जैसे कि मैं आपको यहां पें यूटू प्लिकेशन ओपिन कर नहीं आपें यहां पे awful don कौनुघ के अब स्मार्टफोन के साइज किया बट अगर मुझे लॉंग स्क्रिंशॉट कैप्चर करना हो तो उसके लिए एक अपडेट हुआ है सैमसंग के स्मार्टफोन में जैसे कि मैं आपको एक और दिखाता हूँ जैसे मैंने स्क्रिंशॉट लिया तो यह आगया स्क्रिंशॉट यह भी सेम साइस का है जैसे नॉर्मली हम लोग अपने स्मार्टफोन में कैप्चर करते हैं बट दोस्तों अब मैं दिखाता हूँ आपको यूनिक चीज जो नीव अपडेट हुआ है जिसके हैप से हम लोग ल से जो कुछ भी कर सकते हो यहां इस अब्डीट के बाद जैसे के आप देख सकते मैं बहुत यसादि इसारी से यहां पर शिवाय लिखने कर है कि जो भी चाओ आप यहां पर पैंसल पैं कुछ भी पैइंट ब्रेश लीकर एडिट कर सकते हो ढूht डौर सकते हो जैसे कि mình हुआँगा में चीजe long screenshot लेने के लिए तो जैसे ही मैंने screenshot click किया यहाँ पर जो पहला option आपको click करना है तो यह फिर आपको click करना है तो यह और long हो गया फिर press करना है तो यह और long हो जाएगा तो ऐसे यहाँ से करके आप जितना चाहो इतना बड़ा screenshot ले सकते हो तो तो फिलाल मैं आपको दिखाता हूँ यह screenshot आप देख सकते हो यह कितना long screenshot मैंने ले लिया है एक ही image में जितना भी मुझे detail चाहिए थी वो मैंने बहुत easily capture कर लिया है तो यहाँ पर आपको swipe करके लंबा यहां पे screenshot बना सकते हो यह आप जितना प्रेस करते जाओगे उत्ता बड़ा यह होता जाएगा दोस्तों यहां पे पूरा screenshot ले लिया है आप देख सकते हो यह है वो final image पर दोस्तों यहां पे एक चीज़ होगा कि थोड़ा सा blur हो सकता है बट यहां पे आपको पढ़ने चाहो उतना detail capture कर सकते हो बहुत ही असानी से जैसा कि आप लोग यहां पे देख सकते हो तो दोस्तों यह था आज का वीडियो उम्मेद करता हूँ आप वीडियो यूस्फुल लगाओगा वीडियो यूस्फुल लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल पे नए झाल सकते हैं